अमृतपाल की तलाश में पंजाब पुलिस ने खेत खलिहान, जंगल मैदान सब छान डाले, लेकिन वो ना घर में मिला और ना बाहर। पुलिस की माने तो कड़ी चौकसी और छावनी में बदले पूरे इलाके के बीच से वो फरार होने में कामयाब रहा, जिसकी तलाश जारी है।
ਕਰੇਗੀ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਕਰੇਗੀ। ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਲੀਗਲ ਰਾਈਟ ਹੈ, ਜੋ ਲੀਗਲ ਰੈਮੇਡੀਜ਼ ਕਾਨੂੰਨ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਰੈਮੇਡੀਜ਼ ਹਰ ਬੰਦਾ ਅਵੇਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਵਾਂਟਡ ਆ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰੈਸਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਜਿਹਦੀ ਭਾਲ ਜਾਰੀ ਹੈ।
इस बीच amritpal singh को लेकर पंजाब-हरियाणा हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई और बंदी प्रत्यक्षीकरण की याचिका दाखिल की गई है, लेकिन अमृतपाल की तरफ से वकील इमाम सिंह खारा ने याचिका दाखिल की है। याचिका में पंजाब पुलिस पर आरोप लगाया गया है कि उन्होंने गैरकानूनी तरीके से amritpal singh को हिरासत में रखा हुआ है और amritpal singh की जान को खतरा भी बताया गया। हाईकोर्ट ने फिलहाल वारंट अफसर नियुक्त करने से इनकार किया है। इस बीच पंजाब सरकार को नोटिस जारी किया, जिस पर कल सुनवाई होगी। पाकिस्तान के आईएसआई समर्थित आतंकियों के साथ अमृतपाल के रिश्तों को लेकर लगातार दावे किए जा रहे हैं। उसे आईएसआई का एजेंट बताया जा रहा है। ये भी बात सामने आ रही है कि वो जिस मर्सिडीज में घूमता है उसे ड्रग माफिया रवेल सिंह ने दी है। आरोप तो ये भी है कि वो लोगों की नजरों में नशा मुक्ति का अभियान चलाता है, लेकिन इसकी आड़ में वो नशा मुक्ति केंद्रों में पाकिस्तान से अवैध रूप से हथियार मंगाता है। यही नहीं, नशा मुक्ति केंद्रों में लोगों के साथ मारपीट भी की जाती है, नशे के लिए मजबूर किया जाता है। अमृतपाल दवाओं की घटिया गुणवत्ता वाली सस्ती एंटीडोज खरीदकर युवाओं के गठजोड़ में भी शामिल बताया जाता है। इसी वजह से डब्ल्यूपीडी ने नशा मुक्ति केंद्रों के लिए किसी डॉक्टर की नियुक्ति नहीं की है। इस बात का भी खुलासा किया गया कि हाल के दिनों में पाकिस्तान की तरफ से ड्रोन भेजे जाने की घटनाएं बढ़ी हैं। ऐसे ड्रोन पाकिस्तान से ड्रग लाकर भारतीय सीमा में गिरा रहे हैं। यही नहीं, अमृतपाल के दुबई में जसवंत सिंह रोडे से संबंध थे। उसका भाई लखबीर सिंह रोडे पाकिस्तान से भारत में नशे का कारोबार करता है। अमृतपाल का संबंध पाकिस्तान स्थित सीमा पार के ड्रग डीलरों जैसे बिल्ला, बिलाल, राणा आदि से भी जुड़े हैं। भारत आने से पहले उसने जॉर्जिया में आईएसआई से ट्रेनिंग ली है।